होता है जब ये इन्फेक्शन बढ़ जाता है। अगर ये इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो वो हमारे वर्जिनल एरिया से हमारे इंटरनल पार्ट्स में एंट्री कर जाता है, जिससे कि हमें आगे जाके बहुत ज़्यादा दिक्कत आने लगती है। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel we are beautiful और मैं हूं आपकी दोस्त natasha. आज की वीडियो में हम जिक्र करने जा रहे हैं Vaginal Infection के बारे में। ये प्रॉब्लम आजकल बहुत कॉमन हो चुकी है और बहुत सी महिलाओं और लड़कियों को इस प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। मुझे भी बहुत ज़्यादा इस प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा था, लेकिन अब मुझे इससे छुटकारा मिल चुका है। तो इसके बारे में मैं पूरी डिटेल आपको बताऊंगी कि क्या होता है, कैसे होता है, क्यों होता है, क्या क्या सावधानियां आपको रखनी चाहिए, प्लस इसका जो घरेलू ट्रीटमेंट है वो भी मैं आपको बताऊंगी और डॉक्टर क्या ट्रीटमेंट इसके लिए दे सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले आता है, अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है तो उसका कारण क्या है। दरअसल क्या होता है, हमारे वर्जाइनल एरिया में सम बैक्टीरियाज होते हैं। जब उन बैक्टीरिया की संख्या जो है अपनी ज़रूरत से कम हो जाती है और जो बैड बैक्टीरियाज होते हैं या लीडा होता है उनकी संख्या जो है बढ़ जाती है, तो उस वर्जिनल एरिया के अंदर इन्फेक्शन हो जाता है। तो उसी को कहते हैं Vaginal Infection. इसके जो उम्र है वो किन उम्र में की महिलाओं को होती है, इसके लिए कोई उम्र नहीं होती। ये लड़कियों को भी हो सकता है और किसी भी उम्र की महिलाओं को जो शादीशुदा है उनको भी हो सकता है। थर्ड जो चीज़ आती है इसके अंदर वो क्या है कि इसके सिम्टम्स कॉमन से इसके सिम्टम्स होते हैं, जैसे कि खुजली आना, बहुत ज़्यादा खुजली होती है, रेडनेस हो जाती है, पर कोई दाने वगैरह इसमें नहीं होते, खुजली हो जाती है, रेडनेस हो जाती है, उसके साथ साथ में कभी कभी स्वेलिंग भी आ जाती है, Jalan भी होती है, पर इसके अंदर कोई दर्द नहीं होता। अगर इसके अंदर दर्द हो रहा है तो इसका कारण कुछ और हो सकता है और आपको इंस्टेंटली अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। क्या तो इससे बचने के लिए ज़रूरी है कि जब आपको इन्फेक्शन शुरू हो तभी आप इसका इलाज करा लीजिए, वरना अगर आपको इलाज नहीं मिला ढंग से, आप इससे छुटकारा नहीं पा पाए तो ये आपको आगे जाके बहुत दिक्कत कर जाएगा। थर्ड जो एक चीज़ इम्पोर्टेंट इसके अंदर ये भी आती है कि ये बहुत जल्दी जल्दी वापस आता है, एक बार ख़त्म हो जाएगा, लेकिन पूरी तरह अगर ख़त्म पूरी तरीके से अगर ये ख़त्म नहीं हुआ तो ये दोबारा से आपको हो जाएगा। अब आते हैं कि इसके कारण क्या क्या हो सकते हैं। पहला तो प्राइवेट पार्ट को सफाई नहीं करना। अगर कोई सफाई नहीं करेगा तो आपको ये प्रॉब्लम हो जाएगी। नेक्स्ट जो आती है अपने गंदे अंडरगारमेंट्स पहनना, तब भी आपको ये दिक्कत हो जाएगी।
अंडरगारमेंट जो आप पहन रहे हैं उनको धूप में अगर आप नहीं सुखाएंगे तब भी आपको ये प्रॉब्लम हो जाएगी। फिर है अगर आपका जो इंटरनल पार्ट्स है यानी कि वर्जिनल एरिया है अगर वो गंदा रहेगा, गंदा होने के साथ साथ अगर उसमें ड्राइनेस नहीं रहेगी, वो गीला रहेगा, तब भी आपको ये प्रॉब्लम हो जाएगी। ज़्यादा टाइट कपड़े से पहनने से भी किसी को ये प्रॉब्लम हो जाती है। इसके बाद जिन्हें डायबिटीज़ होती है उनको भी ये प्रॉब्लम हो जाती है। नेक्स्ट जो होता है, कई बार ये जिस तरह मम्मी को होती है, किसी को होती है और वो वॉशरूम यूज़ कर रहा है तो बहुत से लोगों को इसका इन्फेक्शन जल्दी होता है। वॉशरूम दूसरों का यूज़ करने से भी इन्फेक्शन ये हो जाता है। नेक्स्ट जो चीज़ इसके अंदर आती है वो होता है अनप्रोटेक्टेड रिलेशन बनाना किसी के साथ में, जब भी ये प्रॉब्लम हो जाती है। नेक्स्ट जो चीज़ एंटीबायोटिक का ज़्यादा यूज़ करना। इसके बाद जो आता है कि आपको बहुत ज़्यादा अगर आपने को थोड़ी प्रॉब्लम हुई है और आपने ईचिंग बहुत ज़्यादा कर ली है तो वो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम बढ़ जाएगी इसके साथ में भी। नेक्स्ट जो है आपका साबुन का यूज़ करना। अगर आप उस एरिया में साबुन का या फिर शैम्पू वगैरह का यूज़ करते हैं तो भी आपको ये प्रॉब्लम बढ़ जाएगी। गंदे पैड यूज़ करते हैं, पैड अपने टाइम पे नहीं बदल रहे, प्लस बहुत से लोगों को कॉटनी पैड का यूज़ ना करके अदर पैड और कपड़े का जो यूज़ करते हैं उनको भी ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा जल्दी हो जाती है। ये कुछ इसके मेन कारण है जो ये प्रॉब्लम जिनको हो जाती है। अगर आपको अब आते हैं इसके इलाज के बारे में हम आएंगे। अगर आपको ये प्रॉब्लम हो रही है तो इंस्टेंटली आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए। बट अगर आपको ये प्रॉब्लम शुरू हुई है, आपको लगता है कि अभी शुरुआत है, तो आप इसका घरेलू उपचार करके भी इसका सोल्यूशन आपको मिल सकता है। नेक्स्ट जो चीज़ मैं आऊँगी आपको इससे बचने के लिए, सबसे इलाज से पहले आएगा इसका बचाव। आपको ये ना हो और अगर आपको एक बार होके ख़त्म हो गया तो दोबारा ना हो, उसके लिए आप क्या करें। सबसे पहले टाइट कपड़े ना पहने, इनको इग्नोर करें। दूसरा, अगर आप अंडरगारमेंट्स पहन रहे हैं तो उनको कॉटन के अगर आप अंडरगारमेंट्स पहन रहे हैं तो अंडरगारमेंट्स आपके कॉटन की होनी चाहिए। नेक्स्ट जो आता है कि पॉसिबिलिटी हो तो रात को आप इग्नोर ही करें अंडरगारमेंट्स पहनना। नेक्स्ट जो आएगा इसके अंदर ये आएगा कि ज़्यादा एंटीबायोटिक का यूज़ ना करें। अगर आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो रही है तो हल्के एंटीबायोटिक लें। फिर आते हैं इसके बाद में कि पब्लिक एरिया के टॉयलेट्स वगैरह को यूज़ करने से बचना चाहिए। पैड अगर आप यूज़ करते हैं तो पैड को 3-4 घंटे के बाद में यूज़ करना, मतलब चेंज करते रहना चाहिए, बार बार एक ही पैड यूज़ नहीं करना चाहिए। अपने वर्जिनल एरिया को ड्राई रखें, क्लीन रखें, प्लस अपना टॉवल ना तो किसी को दें ना ही किसी और का टॉवल आप यूज़ करें। हो सके तो अपने प्राइवेट पार्ट्स को ड्राई करने के लिए अलग टॉवल रखें, अपनी बॉडी पार्ट्स से बिल्कुल अलग।
तो ये थी कुछ बचाव इसके लिए। अब मैं आऊँगी अगर इलाज के बारे में इसके बात करने के लिए। इलाज के बारे में मैं बताऊँगी घरेलू इलाज प्लस आपको किस टाइम पे डॉक्टर को दिखाना चाहिए, वो सब मैं बताऊंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तो आप प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, और thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.